आषाढ़ मास की अमावस्या भारतीय पंचांग में अत्यंत महत्वपूर्ण तिथि मानी जाती है। इसे हल हारिणी अमावस्या भी कहा जाता है। वर्षा ऋतु के प्रारंभ होने के साथ ही इस तिथि के अवसर पर किसान बंधु अपने हल की पूजा करते हैं एवं प्रार्थना करते हैं कि इस बार की फसल सबके लिए कल्याणकारी हो व सबका पोषण करे। परंतु किसानों के साथ साथ अन्य कई लोगों के लिए भी यह तिथि महत्वपूर्ण है। इस तिथि के सुअवसर पर काल सर्प दोष, पितृदोष एवं शनि देव की शांति का विधान है। तो आइए जानते हैं कि हल हारिणी अमावस्या की पूजा विधि क्या है व इस दिन कौन-कौन से उपाय करने चाहिए। हल हारिणी अमावस्या के दिन प्रातःकाल स्नान आदि से निवृत्त होकर श्रद्धापूर्वक आटे की गोलियां बनाएं। आटे की गोलियां बनाते समय भी भगवान का नाम लेते रहें। इसके बाद आसपास स्थित किसी तालाब या नदी में जाकर आटे की इन गोलियों को मछलियों को खिला दें। इस उपाय से आपके जीवन की अनेक परेशानियों का अंत हो सकता है। रुद्राभिषेक, पितृदोष शांति पूजन व शनि उपाय करने से जीवन के सभी कष्ट समाप्त हो जाएंगे। इस दिन काल सर्प दोष निवारण हेतु सुबह स्नान के बाद चांदी से निर्मित नाग नागिन की पूजा करें व सफेद फूल के साथ इन्हें बहते हुए जल में प्रवाहित करें। काल सर्प दोष से राहत पाने का यह अचूक उपाय है।